Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 18 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा पीडीएफ मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे पीडीएफ कोड से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। PV Sindhu defeated which player in the final match of women's singles at the Singapore Open 2022? PV Sindhu ने सिंगापुर ओपन 2022 में महिला एकल के फाइनल मैच में किस खिलाड़ी को हराया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा वांग जी यी। जानिएगा इंडिया की पीवी सिंधु, इनका पूरा नाम है पुसरला वेंकटा सिंधु। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है क्वेश्चन कि पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है, तो याद रखिएगा। इन्होंने सिंगापुर ओपन 2022 का जो वीमेंस सिंगल्स मैच है इसके फाइनल में चाइना की वांग जी यी को हरा दिया है और सिंगापुर ओपन 2022 टाइटल जीत लिया है। अगर हम बात करें पीवी सिंधु के 2022 के सफ़र की, तो ये इनका तीसरा टाइटल है। इससे पहले सैयद मोदी इंटरनेशनल और स्विस ओपन, ये दोनों ही टाइटल्स भी जीत चुकी हैं। अगर हम बात करें मेंस सिंगल्स की सिंगापुर ओपन 2022 में, तो इंडोनेशिया के एंथोनी सिनिसुका गिंतिंग, इन्होंने मेंस सिंगल्स टाइटल जीता है और हराया है जापान के कोदाई नारोको का। मेंस डबल्स विनर की बात करें तो लियो रोली कैर्नांडो और डेनियल मार्टिन, इनकी जोड़ी ने मेंस डबल्स टाइटल जीता है सिंगापुर ओपन 2022 का। और विमेंस डबल टाइटल जीता है Apriyani Rahayu and Siti Fadia Silva Ramadhanti. Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Bundelkhand Expressway in the state of Uttar Pradesh. The expressway passes through how many districts of the state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश राज्य में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया है। यह एक्सप्रेसवे राज्य के कितने जिलों से होकर गुजरता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 7। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 16 जुलाई को बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे को इनोग्रेट किया है। और ये प्रोग्राम कहाँ पर हुआ? उत्तर प्रदेश के जालौन डिस्ट्रिक्ट के कैथेरी विलेज में।
और ये जो पूरा एक्सप्रेसवे है इसकी टोटल कॉस्ट आई है 14,850 करोड़ रुपीस की। आपको जानना चाहिए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे ये 296 किलोमीटर लंबा 4 लेन वाइड एक्सप्रेसवे है जो कि चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट NH 35 के गोंडा विलेज को इटावा डिस्ट्रिक्ट आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे के कुंदरेल विलेज से कनेक्ट करता है। आपको जानना चाहिए ये एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के 7 डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरता है। यदि हम नॉर्थ से साउथ की बात करें तो इटावा, औरैया, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा एंड चित्रकूट। ये एक्सप्रेसवे चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट से दिल्ली के बीच के जो ट्रैवल टाइम है उसको 10 से 12 घंटे जो पहले लगते थे उसको 6 घंटे में अब पूरा कर देगा। आपको जानना चाहिए उत्तर प्रदेश का 6th एक्सप्रेसवे है। इससे पहले जो 5 एक्सप्रेसवे हैं उनके नाम इस तरह से हैं: Purvanchal expressway, Yamuna expressway, Agra expressway, Delhi Meerut expressway और नोएडा ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे। तो ये कुछ जो डिटेल्स हैं, जैसे उत्तर प्रदेश का कौन सा एक्सप्रेसवे है, कितने डिस्ट्रिक्ट से गुजरता है और नॉर्थ से साउथ में बताइए, तो ये उत्तर प्रदेश पीसीएस वालों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। व्हाट इज़ खामोश प्रहरी? खामोश प्रहरी क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है रोबोट। तो देखिए भारतीय वैज्ञानिकों की ओर से तैयार रोबोट जल्दी सरहद पर निगरानी करते दिखेंगे, क्योंकि भारतीय सेना ने डीआरडीओ की मदद से रेल माउंटेड रोबोट बनाया है जिसे खामोश प्रहरी नाम दिया गया है। इसे सीमा पर लगे बाड़ पर तैनात किया जा सकता है। यह दुश्मन की हलचल का कुछ ही सेकंड में पता लगा सकता है। तो नाम याद रखिएगा, खामोश प्रहरी। Who has been recommended for the position of Managing Director at the National Bank for Financing Infrastructure and Development? National Bank for Financing Infrastructure and Development में प्रबंध निदेशक के पद के लिए किसे अनुशंसित किया गया है, यानी कि रिकमेंड किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है जी राजकिरण राय। तो देखिए हाल ही में financial services institutions bureau create किया गया है और इसने National Bank for Financing Infrastructure and Development इसके मैनेजिंग डायरेक्टर के लिए जी राजकिरण रॉय, जो कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के फॉर्मर एमडी एंड सीईओ रह चुके हैं, इनका नाम रिकमेंड किया है। अगर हम बात करें यहाँ पर इस एफएसआईबी की, तो ये सिंगल ऑटोनोमस प्रोफेशनल बॉडी है और इसका टास्क क्या है? जो भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, पब्लिक सेक्टर इंश्योरर हैं और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, इनमें whole time directors, non executive chairpersons, जो भी जो हाई जो हाई लेवल की अपॉइंटमेंट्स हैं, इनके लिए रिकमेंडेशन भेजना। आपको बता दें हाल ही में हमने इससे संबंधित न्यूज़ पढ़ी थी कि ये जो एफएसआईबी है इस इसमें जो है बैंक्स बोर्ड ब्यूरो ये सबस्यूम हो चुका है, यानी कि अब बैंक्स बोर्ड ब्यूरो नहीं रहा है, है ना, इसके बदले अब एफएसआईबी हो चुका है, फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस ब्यूरो।
अब बात करें अगर हम National Bank for Financing Infrastructure and Development, जैसा कि नाम में ही लिखा हुआ है फाइनेंसिंग, तो ये एक डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, डीएफआई है, जो कि भारत सरकार का 6 ट्रिलियन नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है। इसके तहत जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे उनके लिए फाइनेंस अरेंज करेगा ये National Bank for Financing Infrastructure and Development. आपको बता दें ये fifth all India financial institution है। इससे पहले के जो चार financial all India financial institution है वो Exim Bank, NABARD, National Housing Bank and SIDBI हैं। बाकी आपको जानना चाहिए इसी साल की शुरुआत में गवर्नमेंट ने 20,000 करोड़ रुपए भी इसमें इन्फ्यूज़ किए थे। किसमें? National Bank for Financing Infrastructure and Development में। Reserve Bank of India imposed restrictions on which city based Ramgarhia Cooperative Bank. RBI ने किस शहर स्थित रामगढ़िया सहकारी बैंक पर प्रतिबंध लगाए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा न्यू दिल्ली। तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने New Delhi based Ramgarhia Cooperative Bank पर कई तरह के रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, जिनमें से कि एक इंस्ट्रक्शन एक रिस्ट्रिक्शन ये भी है कि जो भी डिपॉजिटर हैं वो केवल पचास हज़ार रुपये ही जो है उसमें विड्रॉ कर सकते हैं। The centre has imposed restrictions on the export of key wheat products. India is the world's dash largest wheat grower. केंद्र ने प्रमुख गेहूं उत्पादों के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। भारत दुनिया का कौन से नंबर का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है सेकंड। देखिए हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने 12 जुलाई को जो वीट प्रोडक्ट्स होते हैं, जो वीट के बने हुए प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि फ्लोर, होल मील आटा, ये सभी, तो इन सभी पर जो है रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं। आपको बता दें इससे पहले 13 मई को भारत ने जो भी ग्रेन है उसके एक्सपोर्ट पर भी जो है बैन लगा दिया था। बाकी आपको ये जानना चाहिए भारत चाइना के बाद सेकंड लार्जेस्ट वीट ग्रोअर है। Who won NSCI All India Snooker Open Bulk Line 2022? NSCI All India Snooker Open Balk Line 2022 किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा सौरभ कोठारी। तो देखिए सौरभ कोठारी ने लक्ष्मण रावत को हराकर फाइनल में NSCI All India Snooker Open Balk Line 2022 title जीत लिया है। आपको बता दें सौरभ कोठारी ने हाल ही में 2022 Lance Panel Pacific International Championship जो कि मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में हुई, यहाँ पर स्नूकर और बिलियर्ड्स दोनों ही टाइटल जीते हैं। तो एक ही क्वेश्चन में आपके तीन अलग अलग क्वेश्चंस बन गए हैं। एक तो ये टाइटल किसने जीता, दूसरा स्नूकर टाइटल यहाँ पर किसने जीता, बिलियर्ड्स टाइटल किसने जीता, सबका आंसर है सौरभ कोठारी।
SpaceX in July 2022 has successfully launched how many Starlink satellites to low Earth orbit using Falcon 9 rocket? SpaceX ने जुलाई 2022 में फाल्कन 9 रॉकेट का उपयोग करके कितने स्टारलिंक उपग्रहों को लो अर्थ ऑर्बिट में सफलतापूर्वक लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 46। जानिएगा, एलोन मस्क की कंपनी है, आप सभी जानते हैं स्पेस एक्स, इसने 46 स्टारलिंक सैटेलाइट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च किया है। Starlink high speed low latency broadband internet internet service provide कराती है और ये जो 46 सैटेलाइट्स का जो सफ़र रहा ये फाल्कन 9 रॉकेट के थ्रू हुआ है और कहाँ से छोड़ा गया इसको? कैलिफोर्निया से। Which company has announced the launch of its audio-based chat app called the Open Doors? किस कंपनी ने अपने ऑडियो आधारित चैट ऐप को ओपन डोर्स के नाम से लॉन्च करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा ट्रू कॉलर। तो देखिए, ट्रू कॉलर ने अनाउंस किया है कि ये ऑडियो बेस्ड चैट ऐप जिसका नाम ओपन डोर्स है इसको लॉन्च कर रहे हैं। ट्रू कॉलर की बात करें तो इसको डेवलप किया है ट्रू सॉफ्टवेयर स्कैंडिनेविया एबी के द्वारा, जो कि एक प्राइवेटली हेल्ड कंपनी है जिसका हेड ऑफिस स्टॉकहोम स्वीडन में है। इसको एलन ममेदी और नामी जरिंगलम द्वारा 2009 में फाउंड किया गया था ट्रू कॉलर को। The Nelson Mandela International Day is celebrated every year on which day? Nelson Mandela अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा 18 जुलाई। जानिएगा, national Mandela Nelson Mandela International Day ये हर साल 18 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। साल 2009 में यूनाइटेड नेशंस द्वारा ऑफिशियली डिक्लेयर्ड किया गया था कि नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे 18 जुलाई को मनाया जाएगा और फर्स्ट यूएन मंडेला डे ये 18 जुलाई 2010 को मनाया गया। आपको बता दें 2014 में यूएन जनरल असेंबली ने नेल्सन मंडेला प्राइज भी स्टैब्लिश किया था उन सभी व्यक्तियों के लिए जिन्होंने मानवता ह्यूमैनिटी की रक्षा करते हुए या कि या फिर उसकी सेवा में अपनी जान गंवा दी, उनके लिए जान गंवा दी या फिर अपनी लाइफ जो है समर्पित कर दी उनके लिए। आपको जानना चाहिए कि नेल्सन रोलिहलाहला मंडेला ये इनका पूरा नाम है। तो जन्म इनका 1918 में हुआ था और मृत्यु इनकी 2013 में हुई। ये साउथ अफ्रीका के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे उन्नीस सौ चौरानवे से 1999 तक। आपको जानना चाहिए इन्होंने भारत रत्न 1990 में मिला और नोबेल पीस प्राइज उन्नीस सौ तिरानवे में इनको मिला है।
Who will head the task force constituted by the IRDAI for the non-life insurance industry? गैर जीवन बीमा उद्योग के लिए IRDAI द्वारा गठित टास्क फोर्स का नेतृत्व कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है भार्गव दासगुप्ता। देखिए जो IRDAI है यानी कि insurance regulatory and development authority of India, इसने दो टास्क फोर्स बनाई हैं। वो किससे संबंधित है? री इंश्योरेंस से संबंधित। और किन के लिए बनाई है? एक तो ये जो नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज है वो, और दूसरा है जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज है वो। तो ये दोनों ही कंपनीज री इंश्योरेंस के लिए जो भी इश्यूज फेस कर रही हैं तो उसकी स्टडी के लिए ये टास्क फोर्स बनाई गई है। तो पहली टास्क पहली टास्क फोर्स की यदि हम बात करें जो कि नॉन लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री के लिए, इसमें नौ मेंबर हैं और इसको जो है इसके चीफ रहेंगे भार्गव दासगुप्ता जो कि आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ हैं। दूसरी अगर हम बात करें लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री के लिए जो सेवन मेंबर टास्क फोर्स बनाई गई है, इसके चेयरमैन होंगे नवीन ताहिलियानी जो कि टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ हैं। अच्छा, यहाँ पर टर्म है री इंश्योरेंस। री इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है? देखिए कोई व्यक्ति है उसका बीमा करती है कौन? इंश्योरेंस कंपनी। लेकिन इंश्योरेंस कंपनी भी अपना बीमा करा के रखती है किससे? जो री इंश्योरेंस कंपनी होती है उनसे। तो री इंश्योरेंस कंपनी का मतलब क्या हुआ? जो इंश्योरेंस कंपनी है उनका जो इंश्योरेंस करके रखती है उसे बोलते हैं री इंश्योरेंस। एक एग्जांपल से जल्दी से समझते हैं। देखिए मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसने अपने घर का इंश्योरेंस कराया हुआ है कि यदि इसमें आग लग जाए या फिर किसी तरह से ये तबाह हो जाए तो उसका इंश्योरेंस कराया हुआ है, तो वो कंपनी उसको मुआवजा देगी जितना भी उस पॉलिसी में होगा। अब हुआ ये कि कोई लैंडस्लाइड आई या फिर कोई इस तरह का भारी तूफान आया कि केवल उसी का घर नहीं बल्कि आसपास के जो पूरा शहर है, शहर का शहर तबाह हो गया या फिर कई सारे घर जो है तबाह हो गए उसमें। अब जो भी ज़्यादातर घर थे उनका इंश्योरेंस हो रखा था। अब उस इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर क्या आ गया? बर्डन आ गया। अब इतना सारा इंश्योरेंस कैसे वो दे लोगों को, कैसे जो जो लोगों को डैमेज हुआ है उसके बदले में कैसे अब उसको भुगतान करे। तो इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर क्या आ गया? प्रेशर आ गया। तो अब इंश्योरेंस कंपनी का जो ये प्रेशर है उसको कौन हैंडल करेगा? जो री इंश्योरेंस कंपनी है। तो जो भी इंश्योरेंस कंपनी को जो भी पैसा देना है अब अपने कस्टमर्स को जिन जिनका उसने इंश्योरेंस किया हुआ है, तो उसको अब शेयर करेगा थोड़ा बहुत री इंश्योरेंस कंपनी के साथ मिलकर। तो पहले एक पर बोझ पड़ रहा था, अब दो मिलकर वो जो पूरा क्लेम है उसको सेटल करेंगे। तो एक तरह से री इंश्योरेंस कंपनी ने क्या किया, जो इंश्योरेंस कंपनी है यदि मान लीजिए वो बिल्कुल ही इस तरह से हो गई कि बिल्कुल खाली हो गई क्योंकि क्लेम एक साथ बहुत ज़्यादा आ गए, तब री इंश्योरेंस कंपनी उसकी हेल्प करेगी।
बाकी आपको जानना चाहिए हाल ही में IRDAI, इसी की जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसने जो जनरल इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनको pay as you drive, pay how you drive और फ्लोटर पॉलिसी ये इंट्रोड्यूस करने के लिए भी परमिट कर दिया है। As per the Experian Global Insights report, what percent of Indian consumers prefer online payments and mobile wallet? Experian Global Insights की रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत भारतीय उपभोक्ता ऑनलाइन भुगतान और मोबाइल वॉलेट पसंद करते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 91%। तो देखिए एक्सपेरियन ग्लोबल इनसाइट्स रिपोर्ट जारी हो गई है और इसमें ऐसा कहा गया है कि 91% ऑफ इंडियन कंज्यूमर्स ये ऑनलाइन पेमेंट्स और मोबाइल वॉलेट, मोबाइल वॉलेट से जो है भुगतान करना पसंद करते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी बताया है कि जैसे बाय नाउ पे लेटर जिसे BNPL बोलते हैं, इस तरह की सर्विसेज जो है काफ़ी मोमेंटम पकड़ रही हैं भारत में। अगर हम पिछले छः महीनों की बात करें तो जो ये buy now pay later service है, जहां 18% की इसमें वृद्धि देखी गई पूरे वर्ल्ड में, वहीं केवल भारत में ही 21% की वृद्धि इसमें देखी गई बाय नाउ पे लेटर में। Recently Italian astronomer Giuseppe Donatello has discovered a fossil galaxy near Andromeda. What is it called? हाल ही में इटली के खगोलशास्त्री ग्यूसेप डोनाटेलो ने एंड्रोमेडा के पास एक जीवाश्म आकाशगंगा की खोज की है। इसे क्या कहते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है पेगासस वी। जानेगा। देखिए इटालियन एक एस्ट्रोनॉमर हैं, इनका नाम है ग्यूसेप डोनाटेलो। तो इन्होंने एक ड्वार्फ गैलेक्सी को डिस्कवर किया है जिसके बारे में पहले कोई भी मतलब कोई भी क्लू नहीं था कि इस तरह की कोई गैलेक्सी हो सकती है। इसका नाम है पेगासस वी। तो और ये कहाँ पर है? जो हमारी एंड्रोमेडा गैलेक्सी है उसके ही पास में है। तो ये एक क्या है? फॉसिल गैलेक्सी है, यानी कि जीवाश्म गैलेक्सी है। आपको बता दें जो हमारे मिल्की वे के सबसे क्लोजेस्ट जो लार्ज गैलेक्सी है उसका नाम है एंड्रोमेडा, यही जिसके बारे में हम बात करें तो इसी के पास में जीवाश्म गैलेक्सी पाई गई है, फॉसिल गैलेक्सी पाई गई है। Name the British film composer and singer best known for composing the James Bond theme who died recently. उस ब्रिटिश फिल्म संगीतकार और गायक का नाम बताइए जिन्हें जेम्स बॉन्ड थीम की रचना के लिए जाना जाता है और उनका हाल ही में निधन हो गया। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मोंटी नॉर्मन। तो देखिए मोंटी नॉर्मन ये British film composer and singer रहे, इनका चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है और ये जेम्स बॉन्ड थीम को कंपोज करने के लिए जाने जाते हैं।
Which team won the women's title at the fifth Youth National Boxing Championships held at Chennai, Tamil Nadu? Chennai Tamil Nadu में आयोजित पांचवी युवा राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप में महिला खिताब किस टीम ने जीता? सही आंसर ऑप्शन बी है, हरियाणा। तो देखिए fifth youth national boxing championship हुई है और इसमें अगर हम मेंस टाइटल की बात करें तो सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड ने जीती है। देखिए दोनों मैंने ब्लैक ब्लैक से किए हुए हैं highlight. Services sports control board ने कौन सी जीती? मेंस की। और यहाँ पर रेड से हाईलाइट किया है मैंने विमेंस कैटेगरी का, किसने जीता? हरियाणा ने। तो यही हमारा क्वेश्चन था। और ये कहाँ पर संपन्न हुई? चेन्नई तमिलनाडु में। The Reserve Bank of India has imposed a fine of rupees dash on Ola Financial Services Private Limited for non-compliance with Know Your Customer guidelines. भारतीय रिजर्व बैंक ने ग्राहक को जानो दिशा निर्देशों का पालन न करने के लिए Ola financial services private limited पर एक दशमलव छः सात करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो देखिए जो केवाईसी गाइडलाइंस होती हैं उनको फॉलो नहीं किया है यहाँ पर ओला फाइनेंशियल सर्विसेज ने, और इसीलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक दशमलव छः सात करोड़ रुपए का फाइन इस पर ठोक दिया है। Delhi government announced a new pilot project with which organisation to provide employment opportunities to the students of the Delhi Skill and Entrepreneurship University. Delhi सरकार ने Delhi skill and entrepreneurship university के छात्रों को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए किस संगठन के साथ एक नई पायलट परियोजना की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन सी है, यूनिसेफ। तो देखिए दिल्ली गवर्नमेंट ने जो भी Delhi skill and entrepreneurship university के जो स्टूडेंट्स हैं उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराने के लिए, स्किल्स प्रोवाइड कराने के लिए यूनिसेफ के साथ एक पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत करने की घोषणा की है। तो इन दोनों ने ही मिलकर कैरियर अवेयरनेस सेशंस ये इंट्रोड्यूस किए हैं स्टूडेंट्स के लिए। बाकी यूनिसेफ के बारे में आपको जानना चाहिए, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड इसको बोलते हैं, हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है। स्थापना ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी और इसकी हेड है कैथरीन एम रसेल, अमेरिकन है ये। Who has become the fastest batsman from Asia to reach ten thousand international runs? दस हज़ार अंतर्राष्ट्रीय रन तक पहुंचने वाले एशिया के सबसे तेज बल्लेबाज कौन बन गए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, बाबर आजम। तो देखिए बाबर आजम जो कि पाकिस्तान के कप्तान हैं, इन्होंने कीर्तिमान हासिल किया है कि इंटरनेशनल क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले फास्टेस्ट बैट्समैन बन गए हैं एशिया के, और केवल जो दस हज़ार रन बनाने वाले ये पाकिस्तान के बारहवें खिलाड़ी बन गए हैं। एशिया के क्या बने हैं? फास्टेस्ट। इन्होंने केवल दो सौ अट्ठाईस इनिंग्स यहाँ पर खेली दस हज़ार रन बनाने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट में। इन्होंने भारतीय बैट्समैन विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ा है। विराट कोहली के पास था ये रिकॉर्ड, दो सौ बत्तीस इनिंग्स में इन्होंने दस हज़ार रन बनाए थे, ठीक है। तब ये क्या थे? फास्टेस्ट बैट्समैन थे एशिया से जिन्होंने दस हज़ार रन बनाए हैं।
आपको बात करें टॉप पर कौन है, तो वेस्ट इंडीज के जो फॉर्मर क्रिकेटर रहे विवियन रिचर्ड्स, ये इस सूची में सबसे टॉप पर हैं। इन्होंने केवल 206 इनिंग्स ली हैं 10,000 रन बनाने के लिए। अच्छा, बाबर आजम अब सिक्स्थ बैट्समैन बन गए हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में, जो कि मतलब अगर हम सबसे कम पारियों की बात करें तो उस, आ, उस हिसाब से सिक्स्थ पोजीशन पर हैं ये। इनसे पहले कौन कौन है? जो रूट है, हाशिम अमला है, ब्रायन लारा है और सर विवियन रिचर्ड्स हैं। Which company has signed an agreement to acquire life sciences consulting and tech firm Base Life Science for up to 110 million euro? किस कंपनी ने लाइफ साइंसेस कंसल्टिंग और tech firm Base Life Science को 110 मिलियन यूरो तक के अधिग्रहण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, इन्फोसिस। तो देखिए, इन्फोसिस ने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत ये Denmark based life sciences consulting and tech firm Base Life Science को 110 मिलियन यूरो में जो है एक्वायर कर रहा है। इन्फोसिस के बारे में इन्फोसिस के बारे में आपको जानना चाहिए, सीईओ सलील पारेख हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि इन्फोसिस और रोल्स रॉयस इन्होंने एक एरोस्पेस इंजीनियरिंग सेंटर को लॉन्च किया है बेंगलुरु में। Which educational institute in the country was ranked number one according to the Ministry of Education's National Institutional Ranking Framework NIRF 2022? शिक्षा मंत्रालय के राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022 के अनुसार देश के शैक्षणिक संस्थानों में किस संस्थान ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, आईआईटी मद्रास। तो ये टॉप 10 है, टॉप 5 आपको जान लेने चाहिए इसमें। चलिए डिटेल में देखेंगे। देखिए, जो नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क है ये नवंबर 2015 को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा लॉन्च किया गया था। अब इस बार 2022 में इसका सातवां एडिशन लॉन्च किया गया है और 11 कैटेगरीज इसमें बनाई गई हैं। किसके द्वारा लॉन्च किया गया? यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा। कौन कौन, अब इसमें 5 पैरामीटर हैं, 11 तो कैटेगरी हैं, 5 पैरामीटर्स हैं। Teaching, learning and resources, research and professional practices, graduation outcomes, outreach and inclusivity and perception. तो ये 5 पैरामीटर हैं जिनके हिसाब से रैंकिंग बनाई गई है। चलिए सबसे पहले कैटेगरी देखते हैं। अगर हम ओवरऑल कैटेगरी, ओवरऑल कैटेगरी में पहला स्थान मिला है Indian Institute of Technology Madras को, आईआईटी मद्रास को लगातार चौथे साल ये पहली पोजीशन पर आए हैं। दूसरी कैटेगरी है इंजीनियरिंग, इसमें भी आईआईटी मद्रास टॉप पर है लगातार सातवें साल। तीसरी कैटेगरी है आपकी यूनिवर्सिटी कैटेगरी, इसमें टॉप पर है आईआईएससी बेंगलुरु और ये लगातार सातवीं बार यूनिवर्सिटी कैटेगरी में टॉप पर है। और चौथी है कैटेगरी रिसर्च इंस्टीट्यूशंस की कैटेगरी, इसमें भी ये फर्स्ट पर है। तो चार कैटेगरी हो गई, दो में तो आईआईटी मद्रास है और दो में आईआईएससी बेंगलुरु टॉप पर है। पांचवें में देखें मैनेजमेंट सब्जेक्ट के बारे में, तो आईआईएम अहमदाबाद इसमें टॉप पर है।
सिक्स्थ कैटेगरी की बात करें तो मेडिकल, तो इसमें टॉप पर कौन है? एम्स न्यू दिल्ली। अगर हम सेवन्थ पोजीशन की बात करें फार्मेसी, तो इसमें जामिया हमदर्द ये टॉप पर है। और अगर हम एट्थ कैटेगरी की बात करें कॉलेजेस की, तो कॉलेज में मिरांडा हाउस ये फर्स्ट पोजीशन पर है। नाइन्थ कैटेगरी है आर्किटेक्चर की, इसमें आईआईटी रुड़की टॉप पर है। टेंथ कैटेगरी हमारी लॉ स्कूल, लॉ यूनिवर्सिटीज़ की, तो इसमें national law school of India university Bengaluru ये टॉप पर है। और इलेवेंथ है हमारा डेंटल सब्जेक्ट से संबंधित, इसमें टॉप पर है Saveetha institute for medical and technical sciences. इसकी पूरी लिस्ट भी मैं आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट जो कैटेगरीज हैं इनमें, उनमें आपको टॉप फाइव भी देख लेने चाहिए। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Chakmas are one of the major tribes of which states? Answer is Tripura and Mizoram, और खास करके बांग्लादेश में भी रहते हैं। What is India's rank in World Competitiveness Index 2022? Answer is 37. Denmark ने इसको टॉप किया है, उसके बाद स्विट्जरलैंड, सिंगापुर रहे और इस रिपोर्ट को रिलीज किया है institute for management development. International Plastic Bag Free Day was celebrated on which day? July 3rd. Who won the women's singles title at the BWF Indonesia Masters 2022? Answer is Chen Yufei. On July 1st, 2022, the United Nations unanimously adopted the Lisbon Declaration on which subject? Answer is ocean conservation. Which indigenously built stealth guide stealth guided missile destroyer of the Indian Navy was deployed to Port Victoria, Seychelles to participate the Independence Day of Seychelles on 29 June 2022? Answer is INS Kolkata. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। Which country's president lives in the Quirinal Palace? India recorded first confirmed monkeypox case in which state? Who won the men's singles title at the BWF Indonesia Masters 2022? Fast bowler Jasprit Bumrah has regained the top spot in the ICC men's ODI player rankings. Which other Indian fast bowler has been the only one besides Bumrah to be number one in the ODI rankings? ये आपको बताना है। आप सभी जानते हैं कि जो जसप्रीत बुमराह है ये बॉलर्स की रैंकिंग में टॉप पर आ गए हैं, जो मेंस की वनडे इंटरनेशनल बॉलर्स रैंकिंग उसमें टॉप पर है। इनके अलावा और कौन से ऐसे बॉलर रहे जो नंबर वन पर रहे? भारत से कौन रहे ऐसे जिन्होंने पहले कभी नंबर वन पोजीशन प्राप्त की थी? Researchers from which university claimed to have found a large ozone hole in the lower stratosphere over the tropics that can affect 50% of the world's population. तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.